आड़ी शर्मा सोलुशन देख रहे हैं क्लास 11 है चैप्टर 32 स्टैटिस्टिक्स है यह एक्सरसाइज है 32.5 इसमें आप देखेंगे आपको स्टैंडर्ड डिवेशन निकालना है इस डिस्टिबूशन का तो उसका क्या तरीका होगा आपको यह x और y दिया हूआ है तो हम क्या करेंगे इसको कॉलम में दिखलेंगे यह आपको values मेरी हुघ है तो पहले यह x को यहाँ दिखलिया और frequencies को यहाँ दिखलिया अब आपको स्टैंडर्ड डिवेशन निकालना है तो उसके लिए क्या करेंगे सबसे पहले एक assume mean ले लिजिए assume mean क्या है फिले आपको देखना पड़ेगा कि यह जो है यह आपके arranged order में है के नहीं arranged है 4.5 सबसे छोटा है 64.5 सबसे बड़ा है middle one क्या है 34.5 34.5 आपका middle one हो गया अब आप देखे यह जो बिल गया आपको इसको आप assume mean लेगे यानि कि यह जो x है यह बहुत बड़े number इसको छोटा करना चाहते हैं x वैसे हम f into x करके हमारा formula है हमारे पास लेकिन हम चाहते हैं computation कम से कम हो computation कम करने के लिए x से 34.5 जो कि यह assume mean हमने लिया है हर एक value को subtract कर दिजिए होनेगा तो यह हो गया लेकिन अभी आप देख रहेंगे यह di हमने जो introduce किया x i minus 34.5 जो हमने अखोद ही लिया है इसका बज्यूम मिन कह रहे है x i minus a हमने किया है लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं अगर हम 10 से divide करेंगे तो और थोड़ा सा easy हो जाएगा हमारा main मुद्दा तो यह ही था ना कि हमको कम से कम चाहिए यह value तो यह computation कम से कम हो तो हम क्या करेंगे हर एक value को 10 से divide कर देंगे तो di तो हमारा बन गया था जो था x i minus 34.5 अब हम क्या करेंगे यह x i minus 34.5 जिसको हम di करें अब di by 10 कर देजे और इसको u कर देजे कोई भी variable कर देजे ui जो हमें कहा है वो x minus 34.5 और by 10 कहा है तो आप जो यह है इन सब को 10 से divide कर देजे minus 30 by 10 minus 3 इस तरीके से 10 by 10 आपको 1 हो जागा इस तरीके से सारे आगा अब आपको क्या करना है यह 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो पहला कॉलम दूसरा कॉलम क्योंकि पहले कॉलम क्या भशक्ता नहीं हम अरड़ी इसका easy form ले चुके है तो second column और fourth column इसको multiply करके यहां लिक देजे f i u i ठीक यह हो गया मतलब आपको 1 से यह minus 3 को multiply करना minus 3 आएगा एक और कर लेते है 17 को आप multiply कर लीजे आपने 1 से 17 आएगा 4 को 3 से कर लीजे 12 आजाएगा अब आपको इसका जो fourth column है उसका square करके लिखना है यह u i square है इसका square minus 3 का और square 9 minus 2 का और square 4 इस तरीके से square आगया अब आप क्या करेंगे यह तो था है आप पस तो second column और आप sixth column को multiply करेंगे आपके f i f u square करेंगे तो इसको और इसको multiply करेंगे यहाँ पर जैसे यह करके दिखाता हूँ 1 into 9 एक और ही लेते 17 into 1 यह बार भी यह आगा 9 into 4 36 इस तरीके से आजाएगा जब यह आगया तो आपका sigma लेंगे अप इसका लेंगे sigma इसका sigma लेंगे आप इसका sigma लेंगे ठीके अब आपके पस क्या है यह sigma f i u i whole square आगया यह sigma f i u i आगया आपका यह sigma f आपका capital N जो होता है वो 70 हो गया मतलब आप अड़ किया तो sigma f i अब आप formula देखें ध्यान से variable का formula क्या होता है variance का formula क्या होता है यह होता है h square 1 by n sigma f i u i square है यह ठीक है i equals 1 to n तो खिर समझते हैं आप minus 1 by n sigma f i u i इसका whole square तो एके करके बाज़ लगते है h क्या है जो हमने divide किया था यह 10 किया था यह h है हमारा तो यह आपका 10 square हो गया 1 by n n capital क्या है यह sigma f i है 70 sigma f i u i whole square क्या है f i u i whole square आपका 130 आया है यह 130 लिख दीजे minus sigma f i u i कितना आया था 22 capital n क्या है sigma f i यह आपका हो गया 70 इसका whole square कर दीजे यह computation कर लेंगे वैसे यहाँ पर आपको दिया हुआ है तो 175.83 आजाएगा standard deviation निकालने के लिए क्या करेंगे under root of variance करेंगे तो आपका यह आजाएगा 175.83 का root 13.26 13.26 इसका answer आगया next वाला क्या है इसमें आपको table below shows the frequency f with x alpha particles are were radiated from a diskette यह x दिया है यह f दिया यह question में दिया है यह first और जो यह पहला और second column है यह आपको दिया हुआ है third, fourth, five, six first और second column तो ऐसी लिख लीजे आप यह आपको क्या करना है कि क्यूंकि x i अलड़ी छोटा value है तो अब हम इसका कुछ कर नहीं सकते है जो फिछला था ना इसमें हमारे पर x की value थोड़ी सी बड़ी थी या और भी बड़ी होती तो हम इसको फिर और resolve करना चाहेंगे उसको easy बनाना चाहेंगे यहाँ पर x हमारे पास already छोटा है तो हम वाली चीज नहीं apply करेंगे जो अब हम नहीं की है हम क्या करेंगे सीधर direct करेंगे सबसे पहरे आप क्या करेंगे f i x i निकालिए f i x i हो गया मतलब इस column को इस column से मुड़ा करेंगे जैसे 0 into 51, 0 203 into 1, 203 यह f i x i आ गया अब sigma f i x i करना है इसका total करना है इसको total हम नहीं किया तो 10078 आया अब आपके पास यह जो f i i है इसका sigma f करिए तो कितना है उसको हम capital N भी कहते है 2600 आगया अब आपको sigma f i x i बैस sigma f i निकालना है यह क्या हो जाएगा x bar यानिकी mean कितना हो गया 100007 10078 और आपका आगया यह 2600 ठीक है जी अब अगर मैं इसको करने की कोशिश करूँ तो आप देखेगा कि मैं इसकी अपकी value लिखता हूँ और फिर आपको देखना है कि इसमें आपको हडाना क्या है ठीक है तो मैं यहाँ पर अपने calculator निकालता हूँ और कर रहा हूँ मैं आपको करेंगे दिखा दा हूँ यह 1 मनदब मैं खुद कर रहा हूँ 10078 डिवाइड बाई 2600 ठीक है यह आप साथ में कर सकते हैं यह आपका आ रहा है 3.876 तो 3.876 आ गया आपका अब हर एक value को यह आप 3.88 लिख सकते हैं इसको तो हर एक value का 3.88 सब्सक्राइट करेंगे मनदब 3.88 सब्सक्राइट आईए तो इसको आप कहरें XI मैंनस X बार X बार हमने निकाल लिया यह आपका 3.88 आ गया अब 0 मैंनस 3.88 मैंनस 3.88 ऐसी आप और ले लिए 9.9 मैंनस 3.88 तो आपका यह आएगा 9 मैंनस 3 9 मैंनस 3.88 आपका बनता है 5 5.12 बनेगा यह 5.12 आगया ऐसे सारे करने हैं आपको सबसे 3.88 खटा देना है यह आगया अब इसका आपको करना है स्क्वार और यह वाले 5th कॉलम में लिखना है इसका स्क्वार करने है हर एक वाली का स्क्वार करें अब आपको क्या करना है 2nd कॉलम और 5th कॉलम को मुणिप्लाय करना है यानि ki F I को X I मानस X बार होल स्क्वार से मुणिप्लाय करना है यहसे 51 को 15.05 सी किया तो 765.55 आया इस सरीके से हर एक को हर एक इस वाले से multiply करना है तो यह आ गया अब इसका sigma कर लीज़े sigma करेंगे तो यह addition में 944 8.84 8 आ रहा है तो जो sigma fi x i minus x bar का whole square होता है by sigma fi यही आपका variance होता है यानि कि sigma square ठीक है जी तो आप क्या करेंगे आपको question में कहा गया है mean and में निकाल लिया variance निकालना है तो क्या करेंगे इसमें sigma नहीं निकालना है तो variance निकालना है सिद्धा आपका यह जो value आई है 9448 0.848 और divided by आप कर दीजिए यह 2600 तो यह आपका आता है 3.63 दिख भी रहा है यह 3 की 3 के करीब है यह 9 की करीब है तो तकरीबन 3.63 आ जाएगा ओके नेक्स वाला है इसमें question नमबर 3 find the mean, mode, standard deviation and coefficient of skewness for the falling data अभी यह कैसे करेंगे इसमें क्या year of renderer दिया है number of persons दिये year of renderer और number of persons और number of persons जो दिये हैं यह cumulative दिये तो आपको चाहिए frequency यह ऐसा दिये दिये, वार करेंगा तो आपको फ्रिक्वेंस नहीं से इसको में क्र समय आफे है यह का o F है लेकिन पूरा नहीं है C F है cumulative frequency तो cumulative frequencies से F कैसे निकालते हैं आपको याद है frequency से cumulative frequency कैसे निकालते थे य så HA hatte 15す 30 32 नहीं सब्स 17 थाएगा 78-51 करेंगे 27 97-78 करेंगे 19 109-97 करेंगे तो 12 आएगा तो यह F आ गया तो यह जो तीस्वा कॉला में यह आप important हो गया है अब आईए यहां पर year of renderer अब यह बड़े नमबर दिख रहे हैं थोड़े से छोटा कर लेते हैं इसको बहुत ही छोटा कर सकते हैं तो कैसे हैं आप क्या करिए इसमें से एक assume mean ले लिजे तो इसका mean कैसे लेंगे यह इसमें क्या नमबर है आपके 10 20, 30, 40 50, 60 6 नमबर है तो 6 में तो middle मिलेगा नहीं आपको 2 middle मिलेंगे कौन को से मिलेंगे n by 2 और n by 2 plus 1 तो n कितने हैं यह 6 नमबर है तो 6 by 2 और 6 by 2 plus 1 यहने कि तीसरा और चौथा तो तीसरा और चौथा को जोड़िए और divide by 2 कर दीजे तो 30 plus 40 divide by 2 यहने कि आपका है 35 35 आप assume मिले लेगे तो हर एक value को आप उससे 35 को घटा दीजे सबको करने है ठीक है तो 10 minus 35 आपका आजाएगा minus 25 20 minus 35 आजाएगा minus 15 लेकिन अब आप देखिए यह जो अगर मैं इसको केवल 10 minus 35 करता हूँ तो आपका आएगा minus 25 यह minus 15 यह 0 40 minus 35 हो जाएगा आपका 5 यह 0.5 आगा 30 minus 35 आगा 5 5 फिर 0 जीर तो आई नहीं रहा है 40 क्योंकि 35 तो है नहीं इसमें 40 minus 35 हो जाएगा 5 ठीक है और यह आएगा 15 यह आएगा 60 minus 35 हो गया 25 अब आप देखिए इसको भी और 5 से डिवाइट करेंगे तो सारे के सारे हो सकते यह 10 से डिवाइट कर लीजे और छोटा हो जाएगा 5 से करेंगे तो 5 5 से 25 5 से 50 5 से भी कर सकते हैं लेकिन और छोटा करना है तो आपको सबको आप 10 से डिवाइट कर लीजे नर्मली हम 10 से डिवाइट करते रहें ध्यान रखिएगा तो जब हमने इनको 10 से डिवाइड किया, basically हमने di निकाला, वो है xi-35, जो मैंने आपको ये वाला कॉलम दिखाया, अब इसको हमने डिवाइड कर दिया 10 से, तो di ये basically ui है, ये वाला, तो हमने di वाला जो step है वो छोड़ दिया, di ये है, basically ये di by 10 भी है, सीधा ui निकाल दिया, तो ui कितना हुआ, जो भी value आई, ये वाली इसको divide by 10 करती है, तो 10 डिवाइड करने बाद ये आया, अब आप क्या करिए, fi ui निकाल लिए, इन दोनों को multiply करिए, कॉलम को, 15 into minus 2.5 minus 37.5, ऐसे, इन दोनों को multiply करिए, यहाँ पर आगया, अब आपको इसका square करना है, ये वाल पर आगया, अब इसको sigma कर लिजिए, इसको sigma कर लिजिए, इसको सब जोड़ के यहाँ, इसको सब जोड़ के यहाँ लिख दिजिए, ये तो आपका 0,20, ये आ रहा है, नहीं, 0 नहीं आपको value बताता हूँ, ये जो है, आपका 109 आएगा, sigma f करेंगे तो, ये आपका fi ui जो आगया ओके अब सबसे पहले आप इसका मीन निकालेंगे फिर बाद में हम मीन बहुत सारी चीज़ कुछी मीन मोट सेंट डिवेशन कोईशन तो पहले मीन दो मीन निकाल लेते है मीन का फॉमला क्या हूता ाइ ए अधिवम मीन प्लस ह् जो आपने ये लिया है सिग्मा एफ आई यो आई बाई एन चलिए अस्यूम मिन क्या है हम ने काली आथा 35 35 हो गया प्लस एच कितना है जिससे डिवाइड करते हैं उसको डिवाइड करते हैं इजी बनाने के लिए 10 उसका सिग्मा एफ आई यो आई तो खेर आपने 0.5, minus 0.5 है, तो इसको आप दिखिए, minus 0.5 और n तो आपका sigma f हो गया, यह आपका 109 हो गया, इसको compute करेंगे तो आपका 34.96 आ रहा है, क्योंकि उत्तर, जो x दिया है, years में दिया है, तो हमने इसको year कर दिया, ठीक है, years, यह आपका x, x बाहर यानिकी mean आ गया, अब आपको नि variance, variance कैसे निकालेंगे, h square मेंने बताया था, sigma fi ui whole square, by capital N, यहने sigma fi, by sigma fi ui, by n का whole square, x square तो आपका 10 into 10 हो गया, यह आपका आगया, fi ui का 261.25 यह लग दीजे, और आपका 109 ही रहा है, minus, यह आपका 109 निचे है, और sigma fi ui कितना है आपका, यह आगया 0.5, और इस पूरे का square है, यह आपका बनके आएगा, 0.25, यह बनके आगया, 109 का square होगा, 1188, 1, ठीक, यह तो ही आपका, तो इसको compute करेंगे, यह आपको मैंने दिया हुआ है, यह आपका compute करिया, 239.6 हैगा, यह आपका होगया variance, variance होता है, sigma square के बराबर, तो sigma कितना आएगा, under root of this one, under root of this one कितना होगया, 15.47 years आगया, अब जो coefficient of skewness होती है, महता है mean minus mode, mean है निकाल सबसे आदा frequency किसकी, इस table को देखना है, इसके लिए आपको cumulative frequency से frequency निकालना ही पड़ेगा, तो 27 है, सबसे आदा frequency किसकी है, 27, 27 के सामने क्या number है, 40, तो mode कितना होगया, जिसके सबसे आदा frequency होती है, वही mode होता है, तो 40 होगया, तो mean minus mode, mean हम निकाल चुके है, 34.96, mode हमारा कि 40 करेंगे, तो minus 5.04 आएगा, यहापकर coefficient of skewness आजाएगा, चलिए साब, अगला सवाल क्या कहता है, find the standard deviation of the following data, तो इसमें तो बहुत easy सा दिया हुआ है, आप क्योंस यह x i, f i, column 1, column 2 दिया हुआ है, पहले आप इन दोलों को multiply करिए, f i, x i करिए, अब एक x bar ले लिजे, या करेंगे हम, x bar निकारने के लिए आप करेंगे, sigma f i, x i by sigma f, तो sigma f, इसको जोड़ दीजे, यह कितना रहा है, 48, f i, x i तो करी लिया था, इसको जोड़ दीजे, आपका 614 आगया, अब मैं इसको कर रहा हूँ, 614, 614, divided by 48, यह आपका आगया 12 point, यह आप तो आगया 12.79, इसक मालने क्या, 12.80 मालने थे, अब देखें आप, आपको क्या करना है, x bar आ गया ना, अब आप हर एक value से 12.8 subtract करेंगे, 3 minus 12.8 कितना होता है, यह से 9.80 लिख सकते हैं इसको, 9.79 है, इसलिए मैं आपको यह बता था, 12.79 है, डिरेक्ट ले सकते हैं 12.8, वैसे हैं हम हमेशा 12.79 ही लेके चलते हैं, क्योंकि जब हम statistics की बात करते हैं, तो हम इसको round off नहीं करते हैं, तो 12.79 लेके ही चलिए आप, 12.8 कर सकते हैं, easy बन जाएगा, तक 12.79 लेके ही चलिए, तो हर एक को 12.79 से subtract कर लिजए, तो subtract करेंगे तो यह आ जाएगे सारे, हर एक को करना है, ठीक है, तो य तो ही आजएगा, अब x-x बार आगए, इसका square कर देगा, भार कर देगा, इस्का square, इसका square, or ₹-9.79 का whole square, झाआफो को कर सकते ही सब कर लेजिए, फिर इसको जोड़ड़े ज़़ा, 1697.32,ㅎㅎ 7.84 कर लेजिये, सींटी सब को सिदो कर लिज, जोड़़जे Congress and we will सब्सक्राइब निकालना है तो इसका रूट कर लीजे 6.12 आ जाएगा शुक्राइब बहुत मिरबानी आप सबीकी